आज बात्चित करेंगे दोस्तों पित्रपश्च के दवरान अपने कितरों की आत्मा की सांती के लिए स्राध किया जाता है और उनकी मुक्ती की कामना की जाती है दोस्तो हिंदू पंचांग के अनस्वान भाद्रबद माह की पुडिमा तिथी से पित्रबख्षी शुरुवात होती है और अस्विन माह की क्रिफ्रबख्ष की अमावस्या तक ये पच्छ चलता है पित्रबख्ष में आहार से जुड़े नियमों का पालान करना पिहद अहम होता है खासका जो स्राथ करता है उसके लिए नियम सकता है तो आए जानते हैं कि इस सान पित्रबख्ष की सुरुवात कम हो रही है और इस दवरान आहार से जुड़े क्या नियम है दोस्तो भादो महीने की पुडिमा तिति 29 सितंबर को बढ़ रही है और इसी दिन से पित्रपच की शुरुवात होगी जबकि पित्रपच का समापन 14 अक्टूबर को हो रहा है पित्रपच के समापन के बाद देवी बच यानि सार्दी नौरात्र की शुरुवात होती है पित्र पच्च के इन 16 दिनों में पितरों को भोग लगाने और उनकी आत्मा की सांतिकली पूजा पाट करने का नियम है दोस्तों नियम क्या है पित्र पच्च के दवरान पितरों को स्राद किया जाता है और 16 दिन पितरों को समर्पित होता है एथे में इन सोरा दिनों में केवल सात्वी भोजन ही खाना चाहिए मांस, मचली, अंडा, सराब, आध येसे चीजों से पूरी तरह से तुरी बना ले जो प्यक्ति स्राद करता है वो कोसेश करेगी केवल घर के बने सात्वी भोजन का ही सेवन करे बाहर का खाना इस दोरान वर्जित होता है दोस्तों मांस, मचली के अलावा इस दोरान लासुन और प्याज का इस्तेमाल भी न करें इन 16 दिनों में जो कुछ बनता है उसका भोग पितरों को लगाया जाता है और ब्रामणों को भी भोजन कराने का नियम है इसे में इस भोजन में लियासुन प्याज का इस्तेमाल न करें दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें अन्यवाद, जैसे लिए आप